दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में दो दिन बाद दो डिग्री तक गिरेगा तापमान, अब सुबह शाम बढ़ेगी ठंड। जी हाँ, बिहार में अगले दो दिन में पारे में गिरावट आएगी, खासकर न्यूनतम तापमान में दो डिग्री तक नीचे जाएगा। सुबह में मौसम अभी शुष्क बना हुआ है। राज्य के उत्तर पश्चिमी भाग में आंशिक बारिश भी हुई है, लेकिन धीरे धीरे उस क्षेत्र में भी मौसम साफ होगा। मौसमविदों के मुताबिक अगले दो दिनों में पारा दो डिग्री तक नीचे जा सकता है। आपको बता दें कि पटना सहित राज्य भर में उत्तर पश्चिमी हवाओं का प्रभाव धीरे धीरे बढ़ रहा है। मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार अभी कुछ दिन कोहरे की स्थिति नहीं बनने वाली है, लेकिन सुबह शाम ठंड में बढ़ोतरी हो सकती है। बड़ी खबर, बिहार पुलिस में 1400 पदों पर होगी बम्पर बहाली, सरकार का बड़ा फैसला। जी हां, बिहार सरकार बम्पर बहाली लेकर आई है। मिली जानकारी के अनुसार करीब 1400 पदों पर बहाली की जानी है। सूबे के प्रमुख सरकारी अस्पतालों के परिसर में ही अग्निशमन केंद्र यानी फायर ब्रिगेड सेंटर स्थापित किए जाएंगे, ताकि अगलगी या इमरजेंसी की घटना होने पर तुरंत कार्रवाई की जा सके। पहले चरण में राजधानी के चार सरकारी अस्पतालों का चयन अग्निशमन केंद्र के लिए किया गया है। इसके बाद इसका विस्तार दूसरे सरकारी अस्पतालों के साथ ही निजी अस्पतालों में भी किया जाएगा। गृह विभाग ने इस दिशा में पहल शुरू कर दी है। आपको बता दें कि इसके लिए बिहार पुलिस रेडियो संगठन के अंतर्गत पुलिस पदाधिकारियों और सिपाही के चौदह सौ से अधिक पदों पर नियुक्ति की जाएगी। गृह विभाग ने इसको लेकर पुलिस मुख्यालय से आगे की सूचना मांगी है। इसके तहत बिहार पुलिस रेडियो संगठन में साक्षर सिपाही के नौ सौ उनहत्तर, चालक सिपाही के चौदह, सहायक अवर निरीक्षक के चार सौ चौरासी, पुलिस अवर निरीक्षक के सत्रह, पुलिस निरीक्षक के अड़तीस और पुलिस उपाधीक्षक के एक पद पर रोस्टर क्लियरेंस के फलस्वरूप नियुक्ति की प्रक्रिया की जा रही है। बड़ी खबर, महंगाई की भीषण मार के लिए तैयार रहिए, कुछ महीने में डेढ़ सौ रुपये होगा पेट्रोल का भाव, डीजल के दाम में भी होगा भारी इजाफा। जी हाँ, देश में पेट्रोल डीजल के साथ साथ रसोई गैस के बढ़ते दाम से अभी ही परेशान है तो आपकी मुसीबतें और बढ़ने वाली है। कुछ महीने बाद भारत में पेट्रोल का दाम डेढ़ सौ रुपये प्रति लीटर तक जा सकता है। वहीं डीजल का भाव भी एक सौ चालीस रुपये तक जाएगा। एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था के रिसर्च में ये बातें सामने आई है। पेट्रोल डीजल के दाम में इजाफे के कारण दूसरे सामानों के भाव में भी भारी वृद्धि होगी। आपको बता दें कि गोल्डमैन सैक्स के रिसर्च में कहा गया कि कच्चे तेल की कीमत एक सौ सैंतालीस डॉलर प्रति बैरल के ऑल टाइम हाई लेवल को भी टच कर सकती है, यानी कच्चे तेल की कीमत उस स्तर तक जाएगी जितने पहले कभी नहीं पहुंची थी।
बड़ी खबर, विधानसभा में जिस विधेयक को पास कराने पर हुआ था जबरदस्त बवाल, नीतीश सरकार ने वो सशस्त्र पुलिस बल विधेयक को लागू कर दिया। जी हाँ, बिहार में सशस्त्र पुलिस बल विधेयक लागू कर दिया गया है। गृह विभाग ने इसे लागू करने से संबंधित अधिसूचना भी जारी कर दी है। आपको बता दें कि बिहार में विशेष सशस्त्र पुलिस अब किसी भी संदिग्ध की तलाशी के साथ साथ जब्ती और गिरफ्तारी का अधिकार रखेगी। फिलहाल इस बल को बोधगया स्थित महाबोधि मंदिर और दरभंगा एयरपोर्ट की सुरक्षा में तैनात किया जाएगा। इस विशेष सशस्त्र पुलिस को यह अधिकार होगा कि वह अपराध रोकने के लिए संदेह के आधार पर किसी व्यक्ति की तलाशी ले और गिरफ्तारी कर पाए। साथ ही प्रतिष्ठानों की सुरक्षा में तैनात अधिकारी बिना वारंट और मजिस्ट्रेट की अनुमति के किसी संदिग्ध को गिरफ्तार करने का अधिकार रख पाएंगे। अगली बड़ी खबर, बिहार के किसानों को अड़तीस हजार रुपये तक का अनुदान देगी नीतीश सरकार। जी हां, आम लीची के बाग में हल्दी, अदरक और ओल की खेती होगी। एकीकृत उद्यानिकी विकास योजना के तहत अंतर्वर्ती फसल योजना में इस तरह की खेती को बढ़ावा दिया जाएगा। बाग बगीचे की खेती जमीन को उपयोग में लाने की योजना है, इससे कृषि उत्पादकता बढ़ेगी। यह राज्य सरकार की योजना है जो भागलपुर जिले में लागू की जाएगी। इसके लिए लक्ष्य भी दिया गया है। इस योजना का लाभ लेने वाले किसानों को उद्यान विभाग की वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन करना होगा। एकीकृत उद्यानिकी विकास योजना के अंतर्गत अंतर्वर्ती फसल योजना में किसानों को अलग अलग सब्जियों और मसाले के लिए अलग अलग अनुदान मिलेगा। इसके लिए हल्दी, अदरक और ओल का चयन किया गया है। आपको बता दें कि ओल के लिए इकचालीस हजार रुपये एक यूनिट पर, हल्दी के लिए ग्यारह हजार एक सौ पचास रुपये एक यूनिट पर, अदरक के लिए अड़तीस हजार रुपये एक यूनिट पर अनुदान मिलेगा। बड़ी खबर, विधायक अनंत सिंह को नहीं मिली राहत, पटना हाईकोर्ट ने खारिज की जमानत अर्जी। जी हां, ए के फोर्टी सेवन, छब्बीस गोलियां और दो हैंड ग्रेनेड बरामदगी मामले में मोकामा के निर्दलीय विधायक अनंत सिंह को पटना हाईकोर्ट से राहत नहीं मिली है। कोर्ट ने विधायक की नियमित जमानत अर्जी खारिज कर दी है। न्यायमूर्ति अंजनी कुमार शरण की एकलपीठ ने सुनवाई के बाद जमानत अर्जी खारिज की है। गौरतलब है कि बाढ़ के एसएचओ को मिली सूचना पर विधायक के पैतृक घर पर छापेमारी हुई, लेकिन कोई भी ग्रामीण जब्ती का गवाह नहीं बना। बाद में सरकार के आदेश पर बीडीओ को मजिस्ट्रेट नियुक्त किया गया और बीडीओ ने जब्ती सूची पर बतौर गवाह हस्ताक्षर किया। अगली बड़ी खबर, बिहार में परते रह गए खेतों पर मिलेगा मुआवजा, जानिए किसको कितना मिलेगा मुआवजा। तेईस जिलों में बाढ़ बारिश के कारण रह गई है ऐसी जमीनें। जी हाँ, बाढ़ और अत्यधिक बारिश के कारण जो खेत परती रह गए हैं उन पर बिहार सरकार किसानों को मुआवजा देगी। कृषि विभाग ने राज्य के ऐसे तीस जिलों को चिन्हित कर लिया है जहां अत्यधिक बारिश और बाढ़ के कारण खेतों में फसल नहीं लग पाई है। बाढ़ और अत्यधिक वर्षा के कारण खेती योग्य परती रह गई जमीन के लिए भी कृषि विभाग किसानों को मुआवजा देगी। कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह ने कहा कि अब तक राज्य के तीस जिलों को चिन्हित कर लिया गया है। उनके मुताबिक पटना, नालंदा, भोजपुर, बक्सर, भभुआ, गया, जहानाबाद, सारण, सिवान, गोपालगंज, मुजफ्फरपुर, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, सीतामढ़ी, वैशाली, दरभंगा, मधुबनी, समस्तीपुर, बेगूसराय, मुंगेर, शेखपुरा, लखीसराय, खगड़िया, भागलपुर, सहरसा, सुपौल, मधेपुरा, पूर्णिया, अररिया और कटिहार ऐसे जिले हैं जहां बाढ़ और अत्यधिक बारिश के कारण फसल क्षति हुई है। साथ ही आपको बता दें कि वर्षा पर आश्रित रहने वाले फसल क्षेत्र के लिए अड़सठ सौ रुपये प्रति हेक्टेयर, जबकि सिंचित क्षेत्र के लिए तेरह हजार पाँच सौ रुपये प्रति हेक्टेयर मुआवजा मिलेगा। शाश्वत फसल के लिए अठारह हजार रुपये प्रति हेक्टेयर की दर से मुआवजा दिया जाएगा। वहीं प्रति भूमि के लिए अड़सठ सौ रुपये प्रति हेक्टेयर की दर से कृषि इनपुट अनुदान दिया जाएगा। बड़ी खबर, बिहार में कोरोना काल के दौरान हुई बड़ी लापरवाही, खराब मास्क और घटिया पीपीई किट से गई डॉक्टरों की जान। बिहार में कोरोना महामारी के दौर में आम लोगों के साथ साथ बड़ी संख्या में डॉक्टर और स्वास्थ्य कर्मियों को भी जान गई है। डॉक्टर और स्वास्थ्य कर्मियों की मौत का कारण जानने के लिए आईएमए की टीम लगातार जांच में जुटी हुई है। आठ सदस्य जांच टीम ने अब तक अपनी फाइंडिंग पूरी तो नहीं की है, लेकिन पड़ताल के दौरान जो बातें सामने आई है वह बेहद चौंकाने वाली है। बिहार में डॉक्टरों और मेडिकल कर्मियों की मौत कोरोना वायरस से होने के पीछे सबसे बड़ी वजह सरकारी अस्पतालों में डॉक्टरों को दिए गए खराब क्वालिटी के पीपीई किट और मास्क रहे हैं। अगली बड़ी खबर, सहरसा, दरभंगा व सोनपुर से चलेगी तीन जोड़ी स्पेशल ट्रेनें। जी हाँ, त्योहारी सीजन में यात्रियों की सुविधा के लिए पूर्व मध्य रेलवे द्वारा 1 नवंबर 2021 से अगली सूचना तक सहरसा, सरायगढ़, दरभंगा, हरनगर तथा सोनपुर, समस्तीपुर के मध्य तीन जोड़ी पैसेंजर स्पेशल ट्रेन का परिचालन शुरू करने जा रहा है। जिन ट्रेनों का परिचालन शुरू किया जा रहा है उसमें Saharsa Saraigarh DEMU passenger, Saraigarh Saharsa DEMU passenger, Darbhanga Harnagar passenger, Harnagar Darbhanga passenger special train, Sonpur Samastipur passenger special train और Samastipur Sonpur passenger special train शामिल है। बड़ी खबर, पटना के बाद दरभंगा बना बिहार का दूसरा सबसे बड़ा एजुकेशन हब, 10 जिलों में संतावन फीसदी उच्च शिक्षण संस्थान। जी हाँ, ऑल इंडिया हायर एजुकेशन की हालिया एक रिपोर्ट के मुताबिक बिहार में शिक्षण संस्थानों की असल संख्या 916 हो गई है। हालांकि इनमें से संतावन फीसदी उच्च शिक्षण संस्थान केवल 10 जिलों में है। यही नहीं, प्रदेश के उच्च शिक्षण संस्थानों में नामांकित होने वाले करीब 16 लाख विद्यार्थियों में उनहत्तर फीसदी नामांकन केवल 12 जिलों के उच्च शिक्षण संस्थानों में हुए हैं। इस तरह उच्च शिक्षा के अवसर कुछ शहरों एवं जिलों में सिमटते जा रहे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक प्रदेश में पूर्वी चंपारण और गया जिले के उच्च शिक्षण संस्थानों में विद्यार्थियों का घनत्व सबसे ज्यादा है। इन दोनों जिलों में प्रति शिक्षण संस्थान विद्यार्थियों का घनत्व क्रमशः अड़तीस सौ अंठावन और पैंतीस सौ छियासठ है। इसके अलावा प्रदेश के प्रति शिक्षण संस्थान विद्यार्थियों का सर्वाधिक घनत्व वाले जिले में भागलपुर में अट्ठाईस सौ उनहत्तर, समस्तीपुर में छब्बीस सौ पचासी।
भोजपुर में तेईस सौ पैंसठ, दरभंगा में तेईस सौ सैंतीस, मधुबनी में इक्कीस सौ पैंतीस, रोहतास में इक्कीस सौ सत्रह, पटना में अठारह सौ, गया में पंद्रह सौ पचहत्तर, नालंदा में चौदह सौ बयालीस, मुजफ्फरपुर में ग्यारह सौ सत्रह शामिल है। यह वह जिला है जिसके शिक्षण संस्थानों में पचास हजार से अधिक विद्यार्थी नामांकित किए गए हैं। बिहार में एक लाख से अधिक नामांकन वाले दो जिले पहचान किए गए हैं। इनमें सबसे अधिक नामांकन 2019-20 के शैक्षणिक सत्र में पटना जिले में दो लाख सतहत्तर हजार दो सौ बाईस और दरभंगा में एक लाख तीस हजार आठ सौ तिहत्तर हुए हैं। अगली बड़ी खबर, सरकार का बड़ा फैसला, अब राशन की दुकानों से भी खरीद सकेंगे रसोई गैस सिलेंडर। जी हाँ, केंद्र सरकार ने बुधवार को कहा कि वह राशन की दुकानों के जरिए छोटे एलपीजी सिलेंडर की रिटेल बिक्री की इजाजत देने पर विचार कर रही है। इसके साथ इन दुकानों के जरिए वित्तीय सेवाएं भी पेश की जाएगी। पीटीआई के मुताबिक इन मुद्दों पर राज्य सरकारों के साथ एक वर्चुअल बैठक में चर्चा की गई है, जिसकी अध्यक्षता खाद्य सचिव सुधांशु पांडे ने की है। बैठक में इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्रालय, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय से प्रतिनिधि भी शामिल हुए हैं। अगली बड़ी खबर, राजद में शामिल हुए जदयू के पूर्व एमएलसी अनुज कुमार, सीएम पर खूब बरसे तेजस्वी। जी हां, जदयू के पूर्व एमएलसी रहे अनुज कुमार ने गुरुवार को राजद का हाथ थाम लिया। औरंगाबाद के अरजकबे हसौली में लालू यादव के बेटे व पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव की मौजूदगी में उन्होंने राष्ट्रीय जनता दल की सदस्यता ली। इस दौरान तेजस्वी यादव ने कहा कि वे पार्टी के ईमानदार सिपाही के रूप में काम करेंगे। बड़ी खबर, बिहार में दिसंबर तक खोलेंगे 21 नए सीएनजी स्टेशन, पटना समेत इन जिलों में तेजी से चल रहा है काम। जी हां, अगले दो माह में पटना के साथ मुजफ्फरपुर, भोजपुर, जहानाबाद, औरंगाबाद, वैशाली जैसे जिलों में नए सीएनजी स्टेशन खुलेंगे। अगले दो माह में कुल 21 नए सीएनजी स्टेशन खोले जाएंगे। वहीं वर्तमान में पटना में 12, बेगूसराय में दो, जबकि रोहतास, गया और नालंदा में एक एक सीएनजी स्टेशन है। दिसंबर तक सीएनजी स्टेशनों की संख्या 38 तक करने का लक्ष्य है। पटना में बाढ़, घोसवारी, बख्तियारपुर और पंडराक में नए सीएनजी स्टेशन खुलेंगे। बड़ी खबर, बिहार में ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना हुआ आसान, टेस्ट के नियमों में बदलाव से मिलेगी राहत। जहां बिहार में अस्थायी लाइसेंस के आवेदक के लिए अब ड्राइविंग टेस्ट पास करना आसान होगा। परिवहन विभाग ने टेस्ट के नियमों को थोड़ा सरल कर दिया है। जी हां, पटना के जिला परिवहन अधिकारी श्री प्रकाश ने बताया कि परिवहन मुख्यालय ने टेस्टिंग ट्रैक पर टेस्ट देने को थोड़ी राहत देने का निर्णय लिया गया है। पहले टेस्ट देते समय जमीन पर पैर रखने पर असफल कर दिया जाता था। अब टेस्ट देते समय गलती से जमीन पर दो बार पैर रखने पर भी उन्हें फेल नहीं किया जाएगा। आपको बता दें कि पटना में ड्राइविंग टेस्ट के लिए कंप्यूटराइज्ड टेस्टिंग ट्रैक तैयार कर लिया गया है। इसमें किसी प्रकार की पैरवी काम नहीं करती है और सब कुछ स्वतः कंप्यूटर में रिकॉर्ड होते जाता है। बिहार के बाकी जिलों में भी जल्द ही ऐसे ट्रैक बनवाने की योजना है। इसमें अधिकारी की मनमानी भी नहीं चलती है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि पेट्रोल के दाम बढ़ने से सबसे ज़्यादा नुकसान किसको होने वाला है।
इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएँ।